हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है सी pie में। आज स्टार्ट कर रहे हैं थोड़ा सा बेहतरीन ढंग का टॉपिक, और वो जो बेहतरीन ढंग का टॉपिक है Carboxylic एसिड की कुछ रिएक्शन। ठीक है, तो Carboxylic एसिड में रिएक्शन मतलब conversion reaction, conversion reaction of COOH, ठीक है। इसमें चार टाइप से रिएक्शनें होंगी, कौन-कौन सी उसको समझते हैं। पहली रिएक्शन मान लीजिए आपने लिख दिया एक C H three C double bond O, ये ओ एच लिख दिया, ये आपका एसिटिक एसिड है। कहने का मतलब ये आपका क्या है बताओ, Carboxylic एसिड। ठीक है, तो इसमें ना चार टाइप की जो रिएक्शन होंगी उसमें से जो पहली रिएक्शन होगी वो रिएक्शन होगी आपकी ये जो हाइड्रोजन है इसको हटाने वाली, यानी कि removal of, removal of hydrogen, removal of hydrogen. ठीक है, सेकंड, सेकंड होगी कि आपकी जो सेकंड रिएक्शन होगी वो होगी आपकी ये जो सी एच थ्री है इसमें से हाइड्रोजन का रिमूवल, है ना। ये फर्स्ट रिएक्शन हो गई आपकी, ये हो गई आपकी सेकंड रिएक्शन, रिमूवल ऑफ, है ना, रिमूवल ऑफ अल्फा हाइड्रोजन। क्यों? जो ये कार्बन है कार्बोनिल, इसके बगल वाले ये जो सी एच थ्री है इसको बोला जाता है अल्फा कार्बन। क्या बोला जाता है? Alpha carbon. जो थर्ड रिएक्शन होती है वो होती है, एक बार फिर से मैं C H three C double bond O O H को लिख रहा हूं। जो थर्ड रिएक्शन होती है वो इन्वॉल्व करती है यहां से लेके इतने वाले ग्रुप के पास, यानी कि यहां इस सारे के सारे इतने सारे ग्रुप को पूरा चेंज कर देना, यानी conversion of, conversion of, conversion of C double bond O O H group, इसमें डिपेंड करेगी। लास्ट जो रिएक्शन होगी वो रिएक्शन ऐसी होगी, मान लीजिए फिर से लिखता हूं मैं C H three C double bond O O H, जो रिएक्शन मैंने लास्ट लिखी है इसमें होगा ये वाले पे डिपेंडेंट रिएक्शन, यानी कि conversion of, conversion of C double bond O O group.
बस, ठीक है। I hope इतना आपको समझ में आया। तो अगला देखते हैं जी। देखें कि रिएक्शन कैसे करनी है, सबसे पहले इसको समझ लेते हैं। कुछ रिएक्शनें हैं जो इसके ऊपर डिपेंडेंट हैं, मैं लिखने जा रहा हूं जी, समझें। मैं क्या कर सकता हूं कि एक मैंने कार्बोक्सिलिक ग्रुप ले लिया सी एच थ्री, है ना, C double bond O O H, ये ले लिया, ठीक है। देखें पहली रिएक्शन मैंने कहा था कि इस वाले हाइड्रोजन को हटाने वाली रिएक्शन, तो उसको हटाने वाली जो रिएक्शन है उनको देखते हैं। अगर मान लीजिए आप इसकी रिएक्शन करते हैं सोडियम के साथ, इस कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शन करते हैं सोडियम के साथ, क्योंकि सोडियम क्या है, मेटल है, तो मेटल अगर एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो हाइड्रोजन गैस निकलती है। इसका मतलब जो आपका ये होगा कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनेगा C H three C double one O minus N A के पास क्या आ गया पॉजिटिव चार्ज, प्लस क्या हो जाएगा one by two H two, सही है। फिर देखें, मान लीजिए आपने क्या कर दिया, इसकी रिएक्शन NaOH से करवा दी। किससे करवा दी, NaOH के साथ। ये एसिड है, ये बेस है, कौन सी रिएक्शन होती है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में बनते क्या है, सॉल्ट प्लस वाटर। सॉल्ट कैसे बनता है उसको ध्यान दें, C H three C double bond O O minus और एन ए पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज, प्लस क्या बन जाएगा आपका एच टू ओ। आंसर। अगला, मान लीजिए आपने इसकी reaction N A N H two के साथ करवा दी, तो N A N H two बहुत अच्छा बेस है, जो बेस होता है वो क्या करेगा, एसिडिक प्रोटॉन को ले लेगा, ये वाला जो एसिडिक प्रोटॉन है उसको ले लेगा, तो बनेगा क्या, C H three C double one O O minus N A के पास क्या आया, पॉजिटिव चार्ज, प्लस क्या बन जाएगा एन एच थ्री, क्योंकि यहाँ पे एन एच टू था, एक हाइड्रोजन ले लिया तो एन एच थ्री, ठीक है। अगला, मान लीजिए आपने इसकी रिएक्शन करवा दी एन एच थ्री के साथ, किसके साथ, एन एच थ्री के साथ, और in the presence of heat, तो ऐसे केस में ये बना लेगा आपका amide C H three C double one O N H two. बस इतनी ये चार रिएक्शनें हैं जो कि हाइड्रोजन को या फिर OH को हटाने वाली हैं, ठीक है। दूसरा देखते हैं जी, मान लीजिए ये OH को हटाना ही है, इस पूरे OH को हटाना ही है, तो आप और एक काम और करेंगे, उसका नाम क्या है समझें। मैं फिर से लिखना चाह रहा हूं कि आपके पास ना ये प्रेजेंट है, क्या है, C H three C double bond O O H present है। अगर आपने ना इन तीनों में से किसी एक के साथ रिएक्शन करवाई, किसके साथ, S O C L two या फिर पी सी एल थ्री या फिर आपने पी सी एल फाइव के साथ करवाई, तो ऐसे केस में ओ एच को यहाँ से निकाल दीजिए और बनेगा आपका C H three C double bond O C L, ऐसे एसाइल क्लोराइड टाइप की चीज़ें बनेंगी, सही है। आगे देखें, अगला, मान लीजिए आपने इसकी रिएक्शन करवा दी बी टू एच सिक्स के साथ, तो ऐसे केस में ये चेंज हो जाता है अल्कोहल में, वो भी कौन सा अल्कोहल, वन डिग्री अल्कोहल तो बनेगा क्या, C H three C H two O H. कौन सा डिग्री अल्कोहल बताओ, वन डिग्री अल्कोहल, सही है। अगला, Kolbe electrolysis reaction, Kolbe electrolysis reaction है ना, इसमें क्या बनता है उसको ध्यान दो। आपको करना क्या है, इलेक्ट्रोलिसिस रिएक्शन हो रही है तो एक तो NaOH को लेना है, दूसरा क्या लेना है आपको, हीट लेना है। अगर ऐसा करते हो तो क्या बन जाएगा बताओ, यहां से ये क्या हो जाएगा, CO2 आपका निकल जाएगा ना। अगर CO2 निकल गया तो क्या बोला मैंने, CO2 अगर निकल जाता है तो वहां पे आपको दो मॉलिक्यूल बना देने हैं C S three dash C H three के। I hope आपको समझ में आया, ठीक है। उसके बाद देखो, अच्छा उसके बाद क्या हो जाएगा बताओ, हैं, एक रिएक्शन और होती है, है ना, एक रिएक्शन और होती है, कौन सी रिएक्शन होगी बताओ, कि मान लीजिए आपने रिएक्शन करवाई इसकी किसके साथ, एक तो NaOH के साथ है ना, NaOH प्लस किसके साथ बताओ, CaO के साथ, इसी को बोला जाता है सोडा लाइम। क्या बोला जाता है, सोडा लाइम बोला जाता है। तो ऐसे केस में ना क्या कर देना, यहां से CO2 को निकाल देना, इस हाइड्रोजन को CH3 के पास जोड़ देना। कहने का मतलब क्या बन गया बताओ आपका, ये ये बन गया आपका ये आपका बन गया है सी एच थ्री एच बन चुका है एल्केन। ठीक है, आगे देखें जी, प्लस सी ओ टू भी कर देना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने करवा दी इसकी रिएक्शन किसके साथ बताओ, एक तो red phosphorus, red phosphorus plus B R two के साथ करवा दी, तो ऐसे केस में आपका बन जाएगा जो अल्फा में जो यहाँ पे हाइड्रोजन लगा है, जो सी एच थ्री लगा है ना, यहाँ से एक हाइड्रोजन को हटा दो और यहाँ पे क्या लगा दो, बी आर लगा दो। कहने का मतलब सी एच टू यहाँ पे आ जाएगा आपका बी आर, आगे लग जाएगा C double bond O, O H बन जाएगा। This will be the formula. तो इतने ही रिएक्शनें होती हैं आपकी किसमें, Carboxylic एसिड में। I hope आपको समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you so much.